नमस्कार, मैं दॉक्तर जीनिता पालड़िया, जी एलन में वर्किंग हूँ as a फिजोटरपिस्ट भारत विकाश परीशत ब्यावर की रिक्वेस्ट पे मैं एक वीडियो प्रिजेंट करने जा रही हूँ वो है basically how to avoid neck pain और shoulder pain while working at home इसके लिए कुछ precautions रखने हैं आपको, तहले तो सबसे आप एक 40-40-40 का formula आपको याद रखना है मतलब हर 40 minute के बाद में आपको 40 second तक खड़े होना है, 40 meter की distance पे आपको देखना है ताकि आपकी गर्दन, आपके कंदे और आपकी कमर को एक नया posture मिले और जो continue आप 40 minute तक posture maintain करके रखे हैं उसमें change हो जाए इससे आपकी मासपेशियो पे इतना वजन नहीं आएगा और आप रिलेक्स रहेंगे हर 40 minute के बाद में करने वाली जो exercise है जो गर्दन और कंदे की combined exercise है वो मैं आपको बताने जा रही हूँ पहला आपको है इस तरीके से हाथ पो ऊपर लेके stretch देना है इसको 5 second तक hold करना है फिर relax चोड़ना है इसको 10 तफा करना है सेम इसी तरीके से गर्दन के पीछे रखेंगे आप यहां पर और कंदे को पीछे खीचेंगे और ढीला चोड़ेंगे इसके अंदर जो 3rd step है वाप standing करेंगे इस तरीके से पीछे से गोल्ड करके इसको back stretch लेंगे and then relax चोड़ेंगे यह तीन कसरत आपको करनी है यह तीनों कंदे और आपके गर्दन के लिए है अब सिर्फ गर्दन के लिए अगर आपको exercise करनी है तो वो routine में आपको सुभह शाम करनी है जो देख लीजे इधर आप गर्दन को लेके जाएंगे पांच की ग आपको जुकाना है बिना कमर पे कोई भी stress डाले वे और कमर को जुकाएंगे वापस सामने लेके आएंगे फिर गर्दन को इधर की तरफ जुकाएंगे पांच का गिंतिगी लेंगे वापस सामने लेके आएंगे छट की दरफ देखेंगे और वापस सामने लेके आएंगे आपकी जो ठोड़ी है, ठोड़ी को नीचे अड़ाने की कोशिश करेंगे और धीला छोड़ेंगे, इस तरीके से आपको ये कंधे, गर्दन की करस्थ करनी है, और हर 40 मिनिट का अलाम आपको आपके मोबाइल में डालना है, क्योंकि जो हमारा शरीर है, वो 40 मिनिट से ज्याद तो आपको लेना ही है, धन्यवाद